नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Mission Tayari पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं आज आपके लिए HTET previous year question paper लेकर आ रहा हूँ, PGT for lecturer exam 2020 political science का ये पेपर है। इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कितने कितने क्वेश्चन किस हिसाब से आ रहे हैं और आपको कितना टाइम मिलेगा। तो ये जैसे कि प्रश्नों की संख्या होगी इसमें 150 और टाइम होगा ढाई घंटे हमारे पास करने के लिए। अब नीचे हम देखते हैं कि लेवल थ्री, जो पीजीटी को लेवल थ्री भी बोलते हैं, तो इसके अंदर कैसे कैसे पार्ट में question paper डिवाइड होगा। तो पहला जो भाग है बाल विकास व शिक्षा शास्त्र, तो उसके क्वेश्चन होंगे एक से तीस तक। भाग दो भाषा, किसी ने भाषा मतलब कि दोनों भाषा है इसमें, हिंदी और इंग्लिश, तो दोनों के पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन होंगे। इसके बाद पार्ट थ्री है सामान्य अध्ययन, तो इसके क्वेश्चन होंगे तीस, इकसठ से लेके नब्बे तक। इससे आगे हम चलते हैं पार्ट फोर, तो जो हमारा सब्जेक्ट होगा किसी भी सब्जेक्ट का हो, तो उसके हमारे पास क्वेश्चन रहेंगे साठ, इक्यानवे से लेके वन फिफ्टी। अब हम अपने question paper की तरफ चलते हैं। हमारा जो ये सेट है, ये सेट है हमारा ए, तो हमारे क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक में पहले पार्ट में भाग एक बाल विकास व शिक्षा शास्त्र, जिसे हम पेडागोगी भी बोलते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विकास की सही विशेषता नहीं है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। विकास में परिवर्तन होता है, प्रारंभिक विकास परवर्ती विकास से अधिक महत्वपूर्ण होता है, विकासात्मक पैटर्न अपूर्वनियम होता है, विकास में व्यक्तिगत भिन्नता होती है। तो इसका आंसर, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। हमारा क्वेश्चन नंबर है दो, निम्नलिखित में से कौन सी प्रेरकों के मापन हेतु अप्रत्यक्ष विधि है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, वाक्य पूर्ति तकनीकी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, आमात्य संप्रत्यय के आधार क्या होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, उपरोक्त एक और दो। तो उपरोक्त एक में है सामाजिक भूमिकाएं और दो में है शरीर प्रतिमा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सी जुंग द्वारा प्रदत्त अंतर्मुखी चिंतन प्रकार व्यक्तित्व की विशेषता नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, आशावादी।
हमें यह ध्यान रखना है कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, है या नहीं है। काफ़ी बार हम नहीं को छोड़ देते हैं और हम है के हिसाब से क्वेश्चन को करते हैं, जिससे हमारा आंसर गलत हो जाता है। तो हमें नहीं पर ध्यान देना है, है पूछ रहा है या नहीं है पूछ रहा है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, सोलह वर्ष की आयु तक मस्तिष्क का भार लगभग कितना हो जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा टू, बारह सौ ग्राम से चौदह सौ ग्राम। क्वेश्चन नंबर छः, कौन से मनोवैज्ञानिक ने अपनी पुस्तक हेरेडिटरी जीनियस में व्यक्तित्व भेद का वैज्ञानिक ढंग से विवेचन प्रस्तुत किया था? क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर होगा option number four, sir Francis Galton. Question number seven, निम्नलिखित में से कौन सा समायोजन का प्रत्यक्ष तरीका है? क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन, प्रत्याहार तथा आज्ञाकारिता। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन सी उन्मुखता कोहलबर्ग के द्वारा दिए गए नैतिक विकास सिद्धांत के उत्तर रूढ़िगत स्तर के अंतर्गत आती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का टू, सामाजिक अनुबंध। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन सी किशोरावस्था की विशेषता नहीं है? इसमें पूछा है किशोरावस्था की विशेषता नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, संवेगात्मक स्थिरता। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, उन ज्ञान अथवा कौशलों का कथन जिन्हें विद्यार्थी को अनुदेशन के बाद सीख जाना चाहिए कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर हो जाएगा अनुदेशात्मक उद्देश्य। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से कौन सा अच्छी स्मृति का लक्षण नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, औसत धारणा, औसत धारण। निम्नलिखित में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रत्यय बंडारू के सामाजिक अधिगम सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, अनुकूलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह है, सेल्डन ने शारीरिक गठन के आधार पर श्रेणीकरण को मानते हुए प्रबल एंडोमॉर्फ व्यक्तियों का श्रेणी अनुपात क्या बताया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, सात एक एक।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एरिक्सन के अनुसार व्यक्तित्व विकास की पांचवी अवस्था कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, पहचान बनाम भूमिका संभ्रांति। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा गलफोर्ड द्वारा प्रदत्त सृजनात्मकता का तत्व नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टीन का टू, उद्भवन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के धनात्मक स्थानांतरण का प्रकार नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, शून्य स्थानांतरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवनटीन, निम्नलिखित में से कौन सी फ्रायड द्वारा प्रदत्त मनोलैंगिक अवस्था नहीं है? तो सेवनटीन का ऑप्शन हो जाएगा टू, स्वायत्त अवस्था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, किसने कहा कि मनोविज्ञान जीवित जीव जंतुओं के बर्ताव का धनात्मक विज्ञान है? क्वेश्चन नंबर एटीन का one, sir William McDougall. Question number nineteen, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान में अध्ययन की मनोभौतिकी विधि नहीं है? तो नाइनटीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, व्यक्तिगत अभिवृत्ति में परिमार्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी का ट्वेंटी पूर्व ज्ञान के रूपांतरण, संगठन एवं पुनर्संगठन के द्वारा ज्ञान की रचना की जाती है। यह नामांकित में से किसके दृष्टिकोण की सर्वोत्तम व्याख्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नंबर एक, पियाजे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत अनुसार ज्ञान का आधारभूत निर्माण खंड कहलाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट आंसर हो जाएगा वन, स्कीमा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, एक अंग्रेजी के अध्यापक ने अपने विद्यार्थियों को पढ़ाते समय केट का बहुवचन केट्स, हाउस का बहुवचन हाउसेस, पेन का बहुवचन पेन्स, उसी क्रम में विद्यार्थी ने माउस का बहुवचन गलती से माउसेस बना दिया। यह किस प्रकार के अधिगम स्थानांतरण का उदाहरण है? तो इस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, ऋणात्मक अंतरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा उद्दीपन का वस्तुनिष्ठ बाह्य निर्धारक है? ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, उद्दीपन की अवधि।
Question number twenty four, Murray द्वारा प्रतिपादित प्रासंगिक अंतर्बोध प्रशिक्षण परीक्षण व्यक्तित्व के किस सिद्धांत से संबंधित है? ट्वेंटी फोर का option number four right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा मध्यम मानसिक मंदता बालकों का बुद्धि लब्धि प्रसार है? ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा option number two, thirty six से फिफ्टी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा एडलर द्वारा प्रदत्त व्यक्तित्व विकास हेतु जीवन शैली का प्रकार नहीं है? ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, आलसी टाइप। Question number twenty seven, Rorschach स्याही धब्बा प्रशिक्षण में कितने कार्ड उपयोग में लिए जाते हैं? ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा दस। निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यों की दृष्टि से स्प्रेंजर द्वारा दिया गया व्यक्तित्व का प्रकार नहीं है? ट्वेंटी एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, सुडौल काय। और नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा था, थार्नडाइक द्वारा प्रदत्त अधिगम का गौण सहायक नियम है? ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, मानसिक वृद्धि का नियम। पार्ट वन का last question, question number thirty, निम्नलिखित में से कौन सी किशोरावस्था की सही विशेषता नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, किशोर अवस्था वास्त-, वास्तविकताओं का समय होता है। हम नेक्स्ट पार्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट पार्ट है हमारा लैंग्वेज का, भाषा, हिंदी व अंग्रेजी का। तो इसका क्वेश्चन नंबर है थर्टी वन, निर्वाचक सर्वनाम युक्त वाक्य छांटिए। तो इसका थर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, लड़के आप ही चले जाएंगे। ऑप्शन नंबर टू नहीं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, वर्तमान दृष्टि से अशुद्ध विकल्प चुनिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, मृत्युपरांत, वो होता है मरणोपरांत।
राइट आंसर जो होता है इसमें। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, विलोम की दृष्टि से असंगत जोड़े को छांटिए। थर्टी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, अनुरिक्त विराग। किस विकल्प में इल प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है? थर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, मरियल। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, निम्न में से बकरी का पर्याय नहीं है। थर्टी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा एक, वर्धकी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, जातिवाचक संज्ञा युक्त वाक्य नहीं है। थर्टी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, मैंने अनुभव किया कि उसे ऊंचाई से डर लगता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, किस विकल्प में व्यंजन सही संधि का प्रयोग नहीं हुआ है? तो थर्टी सेवन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, Vagishwar. Question number thirty eight, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। थर्टी एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, हम सभी में मानवीय दुर्बलताएं हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का समास की दृष्टि से असंगत विकल्प छांटिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा वन, ऑप्शन वन, भयभीत करुण करण तत्पुरुष। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, वाक्यांश के लिए एक शब्द की दृष्टि से असंगत विकल्प चुनिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा तीन, बिना किसी प्रयास के अभ्यास, आयास। निश्चित संख्यावाचक विशेषण चुनिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का फोर, सारे देश आतंक के खिलाफ खड़े हैं। तो मैं अभी आपको नेक्स्ट पार्ट के ऊपर लेके चलता हूँ जो इंग्लिश का है और, और ये जो अभी हिंदी का चल रहा था, तो इसमें आप खुद से ही कर सकते हैं, इसमें कुछ वैसे करने का नहीं है। इसका जो आपको पता होगा अच्छे से हिंदी और इंग्लिश, वही इसको सही से कर पाएगा। तो हम नेक्स्ट पार्ट के और चलते हैं, जो मेन पार्ट रहेगा इसका, ये मतलब कि थर्ड सेकंड पार्ट में ही ये अंग्रेजी थी लैंग्वेज, हिंदी और अंग्रेजी, तो इसमें आंसर बताने से कुछ नहीं होगा। तो हम सीधा चलते हैं जो आपके काम आए आगे, सामान्य अध्ययन। सामान्य अध्ययन में ये जो दी हुई है इसमें कैसे कैसे करना है कि ये कुछ मैथ के हैं, कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन है, ये आपको सबको निकाल के देखना होगा। तो इसके लिए हम आपको अगर आंसर ही चाहिए तो हम अपने चैनल Mission Tayari पर इसकी पीडीएफ आपको सेंड कर देंगे, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल Mission Tayari। तो अब मैं मेन इसका जो है POLITICAL SCIENCE का जो ये पेपर है, मैं उसके क्वेश्चन के ऊपर चलता हूँ, जिससे कि आपको वो क्वेश्चन याद हो सके और आप पेपर में अच्छे से कर सकें। ये रीजनिंग, हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चन तो आपको खुद ही करने पड़ेंगे। मैथ में और इनमें आंसर बताने से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, तो इसलिए हम अपने पार्ट पर चलते हैं। हाँ, इसमें कुछ ये जो हरियाणा के जीके से क्वेश्चन आएंगे या हरियाणा से संबंधित है, उनके बारे में मैं आपको आंसर बताना चाहूँगा अभी। तो ये क्वेश्चन है 81 से। तो ये 81 क्वेश्चन है, हरियाणा के नवगठित छठे राज्य वित्त आयोग के चेयरमैन अध्यक्ष कौन है? 81 का आन-, राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option number 3, P Raghavendra Rao. Haryana question number 82, Haryana Urdu Akademi के उपाध्यक्ष कौन है? 82 का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा चंद्र त्रिखा। हरियाणा में बेगम समरू का महल कहाँ अवस्थित है? तो 83 का आंसर हो जाएगा 3, गुरुग्राम में। 84, कॉमनवेल्थ खेलों में स्वर्ण पदक विजेता को हरियाणा सरकार द्वारा दी जाने वाली पुरस्कृत राशि कितनी है? 3 करोड़, 2 करोड़, 75 लाख, 1.5 करोड़। तो 84 का राइट आंसर हो जाएगा 1.5 करोड़। कॉमनवेल्थ में 1.5 करोड़ है और ओलंपिक में 6 करोड़, जो कि जैवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा जी अब की बार लेके आए हैं गोल्ड मेडल देश के लिए। हमारा क्वेश्चन है 85, अठारह सत्तावन के विद्रोह के दौरान रोहतक का जिलाधीश कौन था? तो 85 का राइट आंसर हो जाएगा option number 3, Adam Lodge. Question number 86, Chudar नदी जो घग्गर की सहायक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 86 का 1, चौथांग। टिक्कर 87, क्वेश्चन नंबर 87, टिक्कर झील हरियाणा के किस जिले में है? तो 87 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, पंचकुला। हरियाणा विधान क्वेश्चन नंबर 88, हरियाणा विधानसभा जो अक्टूबर 2019 के चुनाव के बाद गठित की गई, तो यह कौन सी विधानसभा गठित की गई थी? 88 का ऑप्शन नंबर 3, 14वीं। इससे पहले 13वीं में भी बीजेपी थी, 14वीं में जेजेपी के साथ मिलकर बीजेपी है।
Question number 89, Vinesh Phogat को हाल ही में किस राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो 89 का राइट आंसर हो जाएगा तीन, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 90, किस शहर का प्राचीन नाम कन्नौज था? कन्नौज कहाँ का था? कैथल का, नहीं सॉरी महेंद्रगढ़ का कन्नौज नाम था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। हम अपने question paper के पार्ट फोर पर चलते हैं जो मेन विषय से संबंधित है। तो यह जो question paper है वो राजनीतिक शास्त्र POLITICAL SCIENCE का question paper है। इसके अंदर 91 से लेकर 150 तक POLITICAL SCIENCE के क्वेश्चन दिए गए हैं, तो मैं उनका आंसर आप ही आपको बताऊंगा। तो जो क्वेश्चन नंबर 91 है, 91 क्वेश्चन है, क्यूबा मिसाइल संकट के समय सोवियत संघ का नेतृत्व कर रहे थे। दो कंट्री थी, अमेरिका और यूएसएसआर, सोवियत संघ, जो क्यूबा में युद्ध के लिए तैयारी के लिए लड़ मतलब कि अपनी तैयारी कर रही थी। तो उसमें पूछ रहा है कि संयुक्त राष्ट्र की तरफ से नहीं, सॉरी, सोवियत संघ की तरफ से कौन नेतृत्व कर रहा था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 91 का ऑप्शन नंबर थ्री, निकिता खुश्चेव। और अमेरिका की तरफ से नेतृत्व करने वाले थे John F Kennedy. Question number 92, स्वतंत्र भारत के पहले आम चुनाव में लोकसभा के लिए कुल कितनी सीटों के लिए मतदान हुआ? जो पहला आम चुनाव हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन के लास्ट में, मतलब कि नवंबर दिसंबर, और उन्नीस सौ बावन के फर्स्ट थ्री मंथ में कंडक्ट हुआ था। तो उसके अंदर ये पूछ रहा है कि कितनी सीटों के लिए चुनाव हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, four eighty nine. Question number 93, स्वतंत्रता पश्चात पहले लोकसभा व विधानसभाओं के निर्वाचन में किस राज्य में गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी? तो ये पूछ रहा है स्वतंत्रता पचास पश्चात पहले लोकसभा व विधानसभाओं के निर्वाचन में किस राज्य में गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, किसी भी राज्य में नहीं बनी थी पहली में। ये जाके नाइनटीन नाइनटी, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में पहली गैर कांग्रेसी मतलब हाँ गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी, कुछ नाइन स्टेट्स में, एट या नाइन स्टेट में विधानसभा में और लोकसभा में। क्वेश्चन नंबर 94, निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। एंटी बैलिस्टिक मिसाइल संधि 1972 में हुई। नम-, इसका पार्ट टू है, यह मूलतः निशस्त्रीकरण का प्रयास था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 94 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन।
पहला सही है, वह दूसरा गलत है। एंटी ब्लास्टिक मिसाइल संधि हुई थी 1972 में। Question number 95, socialist party का विचारधारात्मक विश्वास था। तो क्वेश्चन नंबर 95 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, लोकतांत्रिक समाजवाद में। क्वेश्चन नंबर 96, निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। 96 का राइट, अच्छा, निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। भारत के राष्ट्रपति के पास वीटो निषेधाधिकार की शक्ति होती है, यह बिल्कुल सही है। धन विधेयकों पर राष्ट्रपति इसका प्रयोग नहीं कर सकता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 96 का ऑप्शन नंबर थ्री, वन और दो दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर 97, सुरक्षा की अपारंपरिक धारणा को कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 97 का फोर, मानवता की सुरक्षा। क्वेश्चन नंबर 98, निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। कुछ मामलों में लोकसभा व राज्यसभा की शक्तियां समान हैं, इसका पार्ट टू है। उपराष्ट्रपति को हटाना ऐसा ही एक विषय है। तो क्वेश्चन नंबर 98 का राइट आंसर हो जाएगा फोर, एक और दो ही सही है। क्वेश्चन नंबर 99, दल बदल संबंधी मामलों पर अंतिम निर्णय लेने का अधिकार है निर्वाचन आयोग, संबंधित दल के नेता, सदन के अध्यक्ष, संसदीय समिति को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, सदन के अध्यक्ष को। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, उच्चतम न्यायालय द्वारा आश्रय के अधिकार को किस मौलिक अधिकार में अंतर्निहित माना जाता है? राइट टू शेल्टर, रहने का। तो ये किस किस आर्टिकल किसके अधिकार में आएगा? तो ये हंड्रेड का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, स्वतंत्रता का अधिकार। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक, विभेदक बर्ताव तरीका है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ एक का फोर, समानता के लिए। निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। प्रथम पंचवर्षीय योजना की कोशिश देश को गरीबी से, गरीबी के मकड़ जाल से निकालने की थी। इसका पार्ट टू है, इसके लिए औद्योगिकरण की तीव्र रफ्तार का फॉर्मूला अपनाया गया। एक सौ दो, एक सौ दो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, एक सही है वह दो गलत है। और अभी पंचवर्षीय योजनाएँ खत्म कर दी गई है।
और योजना आयोग जो पंचवर्षीय योजना लागू करता था उसका नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 103, निम्न कथनों को ध्यान से पढ़िए। 1945 के बाद यूरोप के देशों को पारस्परिक सहयोग का अवसर मिला। इसका पार्ट टू है अमेरिका द्वारा डलेस योजना द्वारा यूरोप की अर्थव्यवस्था के पुनर्गठन का प्रयास किया गया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 103 का वन, एक सही है वह दो गलत है। क्वेश्चन नंबर 104, किस अंतर्राष्ट्रीय घटना के संदर्भ में अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश द्वारा नई नई विश्व व्यवस्था शब्दावली का प्रयोग किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 104 का थ्री, इराक के विरुद्ध संयुक्त राष्ट्र संघ की सैनिक कार्रवाई की अनुमति। स्वतंत्रता पश्चात भारत की विदेशी नीति के निर्धारण के विषय पर अंबेडकर पक्षधर थे। 105 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, संयुक्त राज्य अमेरिका से अच्छे संबंधों के। क्वेश्चन नंबर 106, चिपको आंदोलन के विषय में निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। इसका प्रारंभ झारखंड से हुआ। इसमें महिलाओं ने सक्रिय भागीदारी निभाई। तो इसका फर्स्ट गलत हो जाएगा और सेकंड सही हो जाएगा। तो ये ऑप्शन किसमें है? क्वेश्चन नंबर है 106, 106 का टू, दो सही है और एक गलत है। इसका आरंभ उत्तराखंड से हुआ था। क्वेश्चन नंबर 107, 1956 के राज्य पुनर्गठन अधिनियम के आधार पर कितने राज्यों का निर्माण हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 107 का ऑप्शन नंबर टू, चौदह। क्वेश्चन नंबर 108, उत्तर भारतीय लोग एवं ब्राह्मण द्रविड़ों से अलग कार्य अलग आर्य है, इस मत के प्रतिपादक है। क्वेश्चन नंबर 108 का तीन, E V Ramaswamy Nayakar. Question number 109, सही समूह पहचानिए। क्वेश्चन नंबर 109 का एक, बी आर मतलब सही समूह पहचानिए, B R Ambedkar independent labour party, ये इनका दल था जिसकी इन्होंने स्थापना की थी, और ये तीनों गलत है। क्वेश्चन नंबर 110, महाशक्तियों के मध्य शीत युद्ध के प्रारंभ होने की स्थिति के लिए अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के एक सामान्य तर्क को भी उत्तरदायी माना जाता है, उसे पहचानिए। क्वेश्चन नंबर 110 का राइट आंसर हो जाएगा एक, अपरोध प्रतिरोध।
क्वेश्चन नंबर 111, निम्न वाक्य, वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। तो इसका पार्ट वन है, मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी है। पार्ट टू, इस सिद्धांत के अनुसार मंत्रिपरिषद संसद की एक कार्य समिति है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 111 का ऑप्शन नंबर तीन, एक व दो दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर 112, सातों दलों का गठबंधन सेवन पार्टी अलायंस द्वारा लोकतंत्र समर्थक आंदोलन किया गया। तो 112 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, नेपाल में। क्वेश्चन नंबर 113, निम्नलिखित में से कौन द्विराष्ट्र सिद्धांत के सख्त खिलाफ थे? तो 113 का राइट आंसर हो जाएगा option number two, Khan Abdul Ghaffar Khan, जिन्हें सीमांत गांधी भी कहते हैं। तो यह बिल्कुल द्विराष्ट्र सिद्धांत के बिल्कुल खिलाफ थे, two nation theory. Question number 114, Bharat में राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद को अपनी सलाह पर कितनी बार पुनर्विचार के लिए कह सकता है? तो 114 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, एक बार। क्वेश्चन नंबर 115, किसी मा, किस मामले में उच्चतम न्यायालय द्वारा भारत के संविधान की प्रस्तावना को संविधान के भाग के रूप में स्वीकार किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 115 का दो, केशवानंद भारती केस में, नाइनटीन नाइन यह केस था 1973 का। क्वेश्चन नंबर 116, महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता की व्याख्या किस रूप में की? समानता के रूप में, स्वराज के रूप में, तर्क के रूप में, शासन के समर्थक के रूप में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, स्वराज के रूप में। भारत के संविधान के अनुसार संघीय मंत्रिपरिषद उत्तरदायी है राष्ट्रपति के प्रति, प्रधानमंत्री, लोकसभा के प्रति, अपने मंत्रालय के प्रति। तो 117 का राइट आंसर हो जाएगा लोकसभा के प्रति। पर्यावरणवाद की जड़ें मानी जाती है सामंतवाद के समर्थक आंदोलन के रूप में, स्वतंत्रता आंदोलन के रूप में, एक वैज्ञानिक प्रतिक्रिया के रूप में। ऑप्शन नंबर चार, उन्नीसवीं शताब्दी के औद्योगिकरण के खिलाफ विद्रोह के रूप में। तो 118 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, उन्नीसवीं शताब्दी में औद्योगिकरण के खिलाफ विद्रोह के रूप में। क्वेश्चन नंबर 119, धर्मनिरपेक्षता की संकल्पना की व्याख्या में अंतर संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 119 का राइट आंसर हो जाएगा तीन, स्वतंत्रता व समानता। क्वेश्चन नंबर 120, स्वतंत्रता पाश्चात्य स्थानीय शासन निकाय निर्माण का पहला प्रयास था। सामुदायिक विकास कार्यक्रम, अपना गांव योजना, मेहता रिपोर्ट, मुकामी बोर्ड या स्थानीय बोर्ड। तो 120 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, सामुदायिक विकास कार्यक्रम।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 121। निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। नेटिजन इंटरनेट का अत्यधिक प्रयोग करने वालों को कहा जाता है। ये इंटरनेट के प्रयोग पर सरकारी नियंत्रण तो नहीं, पर व्यक्तिगत सुरक्षा हेतु नियमन आवश्यक मानते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 121 का थ्री, एक व दो दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर 122, सरकार द्वारा निर्देशक तत्वों को लागू करने के प्रयासों में शामिल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 122 का चार, उपाधियों का अंत। क्वेश्चन नंबर 123, राज्यसभा में स्थानों की दृष्टि के सही समूह को पहचानिए। तो इसका 123 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, महाराष्ट्र में 19 सीटें हैं राज्यसभा की और ये तीनों गलत है। क्वेश्चन नंबर 124, भारत में लोकतंत्र एक छलावा है, यह दलील किस पार्टी की थी? Swatantra party, forward bloc, CPI, CPIM. तो 124 का राइट आंसर हो जाएगा option number three, CPI ML. Question number one, question number 125, Bharat द्वारा उन्नीस सौ उनचास में किस देश के स्वतंत्रता संग्राम के समर्थन में एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया? तो 125 का राइट आंसर हो जाएगा वन, इंडोनेशिया। क्वेश्चन नंबर 126, निम्नलिखित कथनों को ध्यान से पढ़िए। तो इसका पार्ट वन है, इंदिरा गांधी उन्नीस सौ छियासठ में भारत की प्रधानमंत्री बनी। इसका दूसरा पार्ट है, इससे पूर्व उन्नीस सौ उनसठ में वे कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर रह चुकी थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 126 का ऑप्शन नंबर थ्री, दोनों सही है, एक और दो दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर 127, दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ की समाप्ति की सर्वप्रथम घोषणा करने वाले गणराज्य थे। तो 127 का राइट आंसर हो जाएगा यूज रूस, यूक्रेन, बेलारूस। क्वेश्चन नंबर 128, सरकार द्वारा कृषक की उपज को एक निर्धारित मूल्य पर क्रय करने की गारंटी शुरुआत थी। ग्राम विकास योजना की, कृषक कल्याण कार्यक्रम की, हरित क्रांति की, अंत्योदय योजना की। तो क्वेश्चन नंबर 128 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, हरित क्रांति की। हरित क्रांति एस स्वामीनाथन। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना 24 अक्टूबर 1945 को, नहीं 30 अक्टूबर 1945 को। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, 30 अक्टूबर 1945 को।
क्वेश्चन नंबर वन थर्टी, निम्न में से कौन सा देश आसियान का संस्थापक सदस्य नहीं है? इंडोनेशिया, मलेशिया, सिंगापुर, म्यांमार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number four, Myanmar. Question number one thirty one, संघ और राज्य सरकारों की शक्तियाँ, शक्तियों की व्याख्या है। सर्वोच्च न्यायालय का मौलिक क्षेत्राधिकार, सर्वोच्च न्यायालय का रिट संबंधी अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय का अपीलीय क्षेत्राधिकार, सर्वोच्च न्यायालय का विशेषाधिकार। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, सर्वोच्च न्यायालय का मौलिक क्षेत्राधिकार। क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस, न्याय में ऐसा कुछ अंतर्निहित है जिसके करना न सिर्फ सही और न करना सिर्फ गलत, बल्कि जिस पर बतौर अपने नैतिक अधिकार कोई व्यक्ति विशेष हमसे दावा जता सकता है। ये रिपीट करता हूँ मैं क्वेश्चन, न्याय में ऐसा कुछ अंतर्निहित है जिसे करना न सिर्फ सही है और न करना सिर्फ गलत, बल्कि जिस पर बतौर अपने नैतिक अधिकार कोई व्यक्ति विशेष हमसे दावा जता सकता है। यह उदाहरण किसका है, किसने यह व्याख्या की है? तो क्वेश्चन नंबर 132 का राइट आंसर हो जाएगा option number three, J S Mill. Question number 133, नागरिकता है मात्र अधिकार, मात्र दायित्व, अधिकार एवं दायित्वों का समूह, न अधिकार न दायित्व। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, अधिकार एवं दायित्वों का समूह। Question number 134, भारत के संविधान के अनुच्छेद 74 वन के अनुसार मंत्रिपरिषद का कार्य है नीति निर्माण करना, राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देना, प्रशासन पर नियंत्रण करना, राष्ट्रपति के निर्देश, राष्ट्रपति को निर्देश देना। तो एक सौ चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देना। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। तो इसमें दो पार्ट है। पार्ट वन, 1992 में पृथ्वी सम्मेलन ब्राजील में आयोजित किया गया। इस पार्ट टू, इसमें एजेंडा 24 के रूप में विकास के कुछ और तौर तरीके सुझाए गए। तो इसको एजेंडा 21 कहते थे। तो इसका पार्ट वन ठीक रहेगा और पार्ट टू गलत। थर्टी फाइव का वन, वन सही है, वह टू गलत है। क्वेश्चन नंबर 136, वैश्वीकरण के एक अपरिहार्य कारण के रूप में पहचाना गया। ये क्वेश्चन आएगा, वैश्वीकरण को एक अपरिहार्य कारण के रूप में पहचाना गया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 136 का टू, प्रौद्योगिकी को प्रौद्योगिकी को। Question number one thirty seven, Bharat में संविधान में अविशिष्ट शक्तियों का सिद्धांत लिया गया है। आयरलैंड के संविधान, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से, कनाडा के संविधान से, ब्रिटेन के संविधान से। तो 137 का राइट आंसर हो जाएगा कनाडा के संविधान से, और कनाडा के संविधान से फेडरल सिस्टम भी लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 138, निम्न में से समता के अधिकार से संबंधित प्रावधान नहीं है। तो कानून के समक्ष समानता, पदवियों का अंत, छुआछूत की समाप्ति, बंधुआ मजदूरी पर रोक। तो 139 38 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, बंधुआ मजदूरी पर रोक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 139, संघवाद की मूल अवधारणा के अनुसार, तो इसके पार्ट वन में दिया गया है यह एक संस्थागत प्रणाली है। पार्ट टू में दिया गया है संविधान लिखित या अलिखित किसी भी प्रकार का हो सकता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, एक सही है वह दो गलत है। ये इसमें ऑप्शन गलत दिया गया है। इस जो ये कह रहा है कि पार्ट टू है, संविधान लिखित या अलिखित किसी भी प्रकार का हो सकता है, यह राइट है। संविधान किसी भी प्रकार का हो सकता है, जैसे इंग्लैंड में अलिखित संविधान है और भारत के अंदर संविधान लिखित है। क्वेश्चन नंबर 140, चूँकि युद्ध का प्रारंभ लोगों के दिमाग में होता है, इसलिए शांति के बचाव भी लोगों के दिमाग में ही रचे जाने चाहिए। यह उदाहरण संबंधित है यूनिसेफ के संविधान से, संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर से, राष्ट्र संघ के चार्टर से, जापान के संविधान से। तो 140 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यूनिसेफ के संविधान से। क्वेश्चन नंबर 144, निम्न नामांकित में से किसने भय से मुक्ति को वास्तविक मुक्ति मांगा माना है? Aung San Suu Kyi, Nelson Mandela, John Locke, Rousseau. तो 41 का राइट आंसर हो जाएगा option number one, Aung San Suu Kyi. Question number 142, Bharat के संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक संबंधी विशेष प्रक्रिया का वर्णन किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, अनुच्छेद 109। क्वेश्चन नंबर 143, राष्ट्रवाद हमारा अंतिम आध्यात्मिक मंजिल नहीं हो सकता, मेरी शरण स्थली तो मानवता है। यह कथन किसका है? महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, विवेकानंद, अरविंद का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, रविंद्रनाथ टैगोर का।
क्वेश्चन नंबर 144, भारत के संविधान निर्माण के समय स्थानीय शासन विषय दिया गया। केंद्र सरकार को, केंद्र व राज्य सरकार दोनों को, राज्य सरकारों को, संविधान का भाग नहीं था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, राज्य सरकारों को। निम्नलिखित में राजनीतिक सिद्धांत के अध्ययन के पक्ष में सर्वाधिक महत्वपूर्ण बिंदु कौन सा है? सभी समूह के लिए उसकी प्रासंगिकता, ऑप्शन नंबर टू दार्शनिकता की प्रेरणा, ऑप्शन नंबर थ्री कार्य दायित्व से मुक्ति, ऑप्शन नंबर फोर स्वयं को सही साबित करने हेतु। 145 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, सभी समूह के लिए उसकी प्रासंगिकता। क्वेश्चन नंबर 146, निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। तो इसके दो पार्ट दिए गए। पार्ट फर्स्ट में संविधान के 91वें संशोधन द्वारा मंत्रिपरिषद का आकार निश्चित किया गया। पार्ट टू में अब संसद की कुल संख्या के 15% से अधिक मंत्रिपरिषद के सदस्य नहीं हो सकते। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 145 का, सॉरी 146 का ऑप्शन नंबर एक, एक सही है इसके अंदर, वह दो गलत है। Question number 147, John Rawls के न्याय के सिद्धांत का प्रारंभिक बिंदु है ज्ञान की पहचान, अज्ञानता के आवरण से में सोचना, संविधान का निर्माण, स्वतंत्रता पर विचार निर्माण। 147 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, अज्ञानता के आवरण में सोचना। क्वेश्चन नंबर 148, सकारात्मक कार्रवाई की पृष्ठभूमि में मूल विचार है। 148 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कानून द्वारा औपचारिक समानता स्थापित कर देना पर्याप्त नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 149, राष्ट्रवाद के संदर्भ में यूरोप में एक संस्कृति एक राज्य की मान्यता का प्रयोग किया गया। मैग्ना कार्टा के समय, औद्योगिक क्रांति की शुरुआत में, प्रथम विश्व युद्ध के बाद, एक दार्शनिक विवेचना के रूप में। 149 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, प्रथम विश्व युद्ध के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है 150, भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समता का सही समूह पहचानिए। अभिव्यक्ति और अवसर की समता, आर्थिक और सामाजिक समता, राजनीतिक और प्रतिष्ठा की समता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता। तो ये हमारे HTET के 150 क्वेश्चन थे, तो जिसका मैंने अभी विश्लेषण किया। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। धन्यवाद।